Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Hello फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आप सभी का आपका अपना सिटी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो वीडियो के नीचे लाल रंग की सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटे की बटन को भी दबा लें। इससे क्या होगा दोस्तों में जब भी मैं नया वीडियो डालूंगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन के जरिए सूचना मिल जाएगी। Jaynagar संवाददाता भारत नेपाल के बीच रेल परिचालन की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। राम जानकी विवाह महोत्सव के अवसर पर भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के जनकपुर आने की संभावना है। इसी दौरान पीएम श्री नरेंद्र मोदी जनकपुर से रेल परिचालन का उद्घाटन कर सकते हैं। इरकॉन इंटरनेशनल कंपनी में प्रथम चरण के कार्य को पूरा कर इकतीस अक्टूबर 2018 को नेपाल रेल मंत्रालय को सौंप देगी और 18 दिसंबर में Jaynagar जनकपुर कुर्था नेपाल नई बड़ी रेल का परिचालन कर दिया जाएगा। इसको लेकर गुरुवार को भारत के इरकॉन इंटरनेशनल के महानिदेशक सबलोक व नेपाल रेलवे के महानिदेशक बलराम मिश्रा के बीच सहमति बनी। भारत नेपाल की संयुक्त टोली, जिसमें भारतीय विदेश मंत्रालय, इरकॉन इंटरनेशनल कस्टम व नेपाल रेलवे के उच्च स्तर के पदाधिकारियों की एक बैठक Jaynagar नेपाली रेलवे स्टेशन कार्यालय में हुई। बैठक में परियोजना से जुड़े बारीकी से हरेक बिंदुओं पर गहन समीक्षा किया गया। बैठक में जनकपुर रेलवे स्टेशन भवन को मिथिला पेंटिंग से सजाने की भी चर्चा की गई। बता दें कि इसी बरस दिसंबर माह में राम जानकी विवाह महोत्सव से Jaynagar जनकपुर कुर्था नेपाल नई रेल परिचालन का उद्घाटन भारत में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जनकपुर से करने की योजना बन रही है। इसके लिए युद्ध स्तर पर तैयारी चल रही है। समीक्षा बैठक में भारतीय विदेश मंत्रालय के संयुक्त सचिव नाम दया थाम्पा, नेपाल के वीरगंज महावाणिज्य दूतावास के उप वाणिज्य are Swami, Ircon international company के महाप्रबंधक रविवार सया, CGM Surendra Singh, Arun Kumar, DGM Vinod Kumar Singh, Nepal के डिविजनल समेत अन्य मौजूद थे। दोस्तों उम्मीद है कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।